तो नमस्का दोस्तो मैंने में रुद्रा आप देखाएब इन्फॉर्मेशन दोस्तो आज की इस बिरो में हम बात करेंगे पबजी मौल के अंदर जो एक नया इवेंट आया है दोस्तो ये जो इवेंट है हमें आज सुबह के अंदर इस देखने को मिला है पबजी मौल के अंदर तो अगर अप टाइम लुमेटर के अंदर आज आते है तो यहाँ पर आपको The Warrior Journey करके event देखने को मिलेगा तो इसके अंदर आपको चार चेप्टर देखने को मिलेगा तो यह जो चार चेप्टर है चार अलग-अलग चेप्टर है एन यहाँ पर कुछ missions है पर उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर जो एक कोशन मार् तो चार चेप्टर के अंदर अलग-अलग missions है जिसको आपको daily basis में complete करना है तो second में यही कहा गया कि complete two daily missions to open the days crate तो आपको per day crates भी देखने को मिलेगा अगर आप mission complete करते है तो आप crate opening भी कर सकते है और दोसो इसके साथ साथ और एक चीज़ बोला गया है कि आप जो missions complete करेंगे जो dragon champion करके एक नया तलवार आपको देखने को मिले रोयल पास के अंदर उसको लेकर आपको complete करना पड़ेगा यह जो missions है तो मैं आपको दिखा देता है कौन सा ही तलवार तो यह जो तलवार है देख पार होंगे 50 rank पे जो रोयल पास player है उनको मिलने वाले तो इसक के साथ साथ बोला गया है कि जो evo ground है एंड जो war mode है इसके अंदर आप यह जो mission से इसको complete नहीं कर सकते हाला कि जो normal missions आते हैं उसको भी हम evo ground and war mode के अंदर complete नहीं कर पाते हैं तो इसके साथ बोला गया है 6 number point के अंदर की participate in the event for a chance to visit the final of PMCO falls championship तो यहाँ पर बोला गया है कि अ काफी अच्छा मौका है अगर आपका luck रहता है या फिर आप अगर जीद भी जाते हैं तो आप जा सकते हैं PMCO finals के अंदर तो और भी बहुत सरे rules है जिसको जाके आप पढ़ सकते उसके बाद event को खेली 13 rules है total तो सब को जाके पल लेना मैं जो थोड़ा बहुत important था उसको मैं दोस्तों यह जो helmet का skin है यह आपको मिलेगा अगर आप जाके first login करते हैं तो आपको यह पहले ही मिल जाएगा and पास दिनों के लिए यह है permanent नहीं है क्योंकि PUBG बाले इतना असानी से permanent चीज़ हमें नहीं देते हैं तो अगर आपको लेना है आप जाके helmet का skin ले सकते हैं यूज कर सकते हैं काफी अच्छा skin है और उसके साथ देखते हैं मिशन क्या है तो मिशन के जाने के बाद हम देख लेते हैं आज का मिशन क्या दियागे क्योंकि डेली मिशन यहां पर आएंगे डेली अपक्रेट भी open कर सकते हैं तो आज कर जो पहला mission था कि login करना है तो login मैं नहीं कर लिया है इसलिए पहला तो मेरा complete हो चुका है तो second है कि spend 1000 बीपी तो 1000 बीपी मुझे spend करने तो मेरे पास अभी 11,000 है तो थोड़ा बहुत मैं use कर लेता हूं यहां पर जाके तो मैं जो silver fragment है इसको भाई कर लेता हूं ताकि BP जल्दी जल्दी खतम हो तो यहां पर हम जाते ह जैसे मैंने वीडियो बनाया था आप BP देखे silver fragment भी खड़ी सकते हैं तो मैं यहां पर 5000 लगा है तो देख पाने यहां पर मैंने purchase कर लिया 25 silver fragment तो अभी दाके देखते हैं कि यहां पर event complete हुआ या नहीं तो event के जाने के बाद फिर आपको chapter 1 के अंदर आना है and chapter 1 के अंदर आ के अंदर तो मुझे दो classic crate coupon scrab मिल चुका है and day 2 के अंदर भी missions यहां पर दिया गया है तो अगर आप यह mission भी complete करते तो आपको और भी crate देखने को मिलेगा and daily आपको crate मिलेगा तो crate के अंदर premium crate coupon scrab भी हो सकते पता नहीं तो free में मिल रहा है तो free में लेने में कोई हर्ज नही यहां पर यही बोला गया है and 200 इसके साथ जो day 3 है इसके अंदर आपको बोला गया कि जो helmet का screen है उसको पहन के आपको एक enemy को kill करने तो पहला mission आपका complete होगा and second mission के अंदर आपको top 10 के अंदर finish करना है उस helmet का screen को पहन के तो आपका day 3 भी complete हो जागा and आपको और एक crate देखने क को मिलेगा तो यही तो chapter 1 के कुछ missions तो यहाँ पर मैंने explain कर दिया some missions को भी तो आप easily complete कर से तो उसके बाद chapter 2 आएगा फिर 3 आएगा फिर 4 आएगा तो ऐसे करके आता रहेगा तो आपको directly event को complete करते रहना है आपको यहाँ पर classic crate coupon crab भी मिल सकता है premium crate coupon crab भी मिल सकता है तो आप create opening भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको temporary outfits भी देखने को मिल सकते हैं तो बहुत अच्छा event है आपको directly जाके event के अंदर आप इसको complete कर सकते हैं तो वीडियो कैसा लगा छोटा से एक informative वीडियो था इस event के related तो वीडियो कर अच्छा लगा है वीडियो को like कर दीजिएगा और इस साथ को चलते हैं have a nice day